इस सेशन में हम लोग डिसकस करेंगे कि STLC क्या होता है software testing life cycle क्या होता है it is the most important topics for software testing, software testing के लिए यह बहुत ही important topic है मैं आप गताना जाता हूँ देखो STLC का मतलब होता है software testing life cycle मैं आप गताना जाता हूँ जैसे हमने SDLC देखा हुँ सब्सक्राइब करते हैं SDLC में हम टेस्टिंग का टेस्टिंग का टेस्टिंग की टीम कैसे step by step work करती है इसको हम बोलते है STLC यह it is a defined sequence of activities जैसे अपन SDLC के अंदर अलग-अलग activities define करते हैं वैसे STLC में भी testing activities define होती है और यह जो activities के तुरू ही हम क्या कर सकते है different different type के process को implement कर सकते हैं यह हमारा diagram है STLC का इसके अंदर हम सबसे पहले requirement analysis करते है requirement analysis का काम होता है senior किवेगा फिर हम test की planning करते हैं कि भी हमें test में कितना time लगाएगा कितना cost estimation होगा इसके type के testing के जरूरत होगी यह सबी चीज़ें हम test planning में करते है test case development यह हमारा practical exposure होता है इसके अंदर हम लोग अलग अलग type के test cases लिखते है different on test scenario ठीक है जैसे हम check login form यह एक scenario हो गया अब login form में हमने क्या क्या step follow किया उसके लिए हम test case development करते हैं test case development हम excel file में भी कर सकते हैं और company अपनी अलग अलग format file भी देती है अलग अलग company में अलग अलग format files होते हैं あलग अलग software tools होते है जाव हम test case को deploy कर सकते है test case को लिख सकते है इसके बाद चौता जो होता है test case लिखना अलग बात होती है test case को execute करना अलग बात होती है जैसे मैं लिखता हूँ कि username must be alphabets यह हो गया आपका test case अब उस test case को execute करने से पहले आपके पास environment भी होना चाहिए जैसे for example कोई project Java में बना हुआ है तो सीधी सी बात है आपके machine पे Java का पहले आप environment set करोगे और Java का पूरा software डालोगे फिर आपका software चालू होगा environment setup का मतलब यह होता है कि किसी भी software को execute करने के लिए जो उसके internal software packages की requirement होती उसे बोलते है environment setup करने जैसे for example आपका एक application dot net में बना हुआ है तो आपको environment setup के लिए visual studio की जरूत पड़ेगी for example आपका application PHP बना हुआ है PHP के लिए आपको PHP की environment setup करना पड़ेगा that is for environment setup इसके बाद test execution होता है execution में क्या आता है देखो जब हम test case development करते हैं हमारे पास expected result का column होता है जो हम test execute करते हैं हमारे पास actual result का भी column आ जाता है test की priority आ जाती है sorry test का status आ जाता है error की priority आ जाती है इसे बोलते हैं test execution और last में आपका आता है test cycle closure इसका मतलब यह होता है कि आपका test complete हुआ कि नहीं हुआ test cycle closure report तब दिया जाता है जब आपका पूरा system bugless हो जाता है आपके system में किसी भी type का कोई डिफेक्ट नहीं होता किसी भी type का कोई बग değil होता किसी भी type का कोई problem नहीं होती तो test cycle closure report created होता है यह पुरा का पूरा जो A2Z task होता है ये अलाग-अला activities में divide होता है और इस activities को बोलते हैं STLC Software Testing Life Cycle अब मैं आपको बताना चाहता हूँ जो software testing life cycle का जो पहला phase होता है that is called requirement analysis का phase ये phase एक ऐसा phase होता है जिसमें सिर्फ discussion होता है testing team का development की team के साथ कभी यदी जरूरत पर ही तो हम client से भी testing team interaction कर सकता है system का architecture जो diagram है वो भी देख सकता है client के अंदर जो business analyst होता है उनसे भी communication हो सकता है technical leads से भी communication हो सकता है अब खुल मिला करके testing team requirement समझती है कि क्या project actual बनना चाहिए project के अंदर क्या क्या requirements है इसको पहले वो finalize करती है इस phase में क्योंकि आपको किसी भी चीज को यह टेस्ट करना है कि यह सही है कि गलत है पहले आपको उसका सही क्या है आपको यह पता होना चाहिए तभी आप बता सकते हो कि इसके अंदर यह mistake है जब तक आपको यह पता नहीं है कि सही क्या है जोसरा automation होता है तो हम यह चेक करते हैं कि automation feasibility है के नहीं है मतलब automation selenium का use कर सकते हैं, KTP का use कर सकते हैं, Kucumber का use कर सकते हैं, APM का use कर सकते हैं कितने type के, जेखो testing के दी type की बात तो मैं करीबन 200 अलाद अलाद type के testing होते हैं 200 different type of testing has performed तो कौन-कौन से testing आपके इस project में use होगा, that thing is also the part of requirement analysis इसके बाद कौन से testing को पहले करना है, कौन से testing को बाद में करना है, कौन सा phase अभीज बहुत जरूरी है, कौन सा phase कम जरूरी है, कौन सा phase बाद में होगा ये चीज़ों को gather करने का काम भी requirement analysis का होता है This is called gather details about testing priorities and focus RTM requirement traceability matrix बनाना, मैंने आपको बताया भी ता requirement traceability matrix एक पूरी तरह से index होता है किसी भी testing का, उसके अंदर functional requirement documents, business requirement details, साथ में आपके test scenario कितने हैं, कितने test cases हैं, कितने test case पास हुए, कितने fail हुए हैं, पूरी information RTM में रख दिया इसके बाद environment के detail भी आपकी कौनसी technology में project मना हुआ है, इसको manage करना ये सभी चीज़ों का काम जो है, वो पूरा का पूरा requirement analysis का होता है जैसे SDLC में requirement analysis, business analyst करता है, requirement analysis का पार्ट जो है बहुत ही particular साब का बहुत ही complex part है या बहुत ही useful part है इसको QA का profile होता है, quality analyst profile या senior quality analyst profile के जो candidate होता है कंपनी में वो ही requirement analysis पे काम करते हैं, कोई fresher candidate requirement analysis पे कभी भी काम नहीं करता है second आता है test planning, test planning का in the sense कि testing बड़े project की बात करना हो जहाँ पर बहुत सारे forms होता है जैसे मैं एक banking ERP की बात करना हूँ तो test की planning करनी पड़ती है, कि हमें हमारा strategy क्या होगा testing के अंदर कौन-कौन से team की जरूत होगी, कितने manpower की जरूत होगी, कितना time लगेगा इन सभी चीज़ों को estimate करना test planning का लगा है this phase is also called test strategy phase typically in this stage a senior की manager will determine effort and cost estimation for the project इसमें effort estimation और cost estimation होता है वो आपका test planning का part है preparation test plan, इसके बाद test tool का selection, test effort का estimation, resource को plan करना, training availability ये सब चीज़ों को manage करना that is called test planning का phase होता है इसमें कहके documents deliver होता है test plan और strategy documents और effort estimation documents ये test planning का part होता है test case development this phase involves creation, verification and rework of test cases and testing अब आपका ये face ये बताता है कि आपको कितने test case बनाना है क्या verification करना है test case development in the sense कि आपका particular step by step जो भी आपको testing करना है उसको एक file के अंदर लिखना that is called test case development इसके अंदर क्या होगा आपका बनाना, verify करना, rework of test cases वापस से आपका test cases में क्या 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 आपको manage करना है यदि आप automation testing करते हैं उसके लिए आपको test script बनाना पड़ता है क्या क्या testing का data होगा जैसे आपको email टेस्ट करना है तो कौन-कौन से email आपको test करना है पासवर्ड टेस्ट करना, कौन-कौन से combination के password आपको test करना है ये test data का part होगा है activities क्या क्या करना है, test cases बनाना automation script यदि आपका automation होगा तो review and baseline test cases, review करना test cases को कि ये सही है कि गलत है create test data, यदि जो भी आपको testing करना है इसमें कौन-कौन से documents देने पड़ते है test case documents और test data documents test case development मैंने इसके पहले session में बताया हुआ है आप excel file में देख सकते हैं कि कौन-कौन से parameters होते है मैं आपके एक बार फिर से revise कर देता हूँ test case जब भी हम बनाते हैं तो test case की seed जो होती है उसमें पहला होता है test step दूसरा होता है test scenario तीसरा होता है test data चौथा होता है expected result पांचमा होता है actual result छटमा होता है test status फिर इसमें आता है test priority या error priority इसके बाद tester comments developer comments ये सबी columns उसके अंदर होते हैं test case development के बाद जो चौथा phase होता है test environment environment का मतलब होता है कि आपको जिस machine पे testing करने हैं उस machine के अंदर किस-किस टाइप के software की requirement है किस-किस टाइप के software packages की requirement उसे बोलते है environment environment वालब related software product on that machine should be installed test environment decides the software and hardware condition कौन से software की ज़रुएत पड़ेगी किस type का hardware होना चीए किस type का machine होना चीए testing करना है जिसमें minimum hardware configuration 1GB RAM होना चीए तो अप्थिर आपको hardware 1GB RAM मिनिमाम से लेकर के maximum तक range-based testing करना पड़ेगा अंडर भीचे पर प्रोडेक्ट test environment setup is one of critical aspect of testing process टेकर testers के लिए environment बनाना थोड़ा critical होता है तो कभी-कभी development के थुरू ये support team के थुरू भी test environment setup के help ले सकते है test environment setup का माकाम यह होता है कि आपके real time environment में software को चला करके देखना ठीक है क्योंकि developer आपको build देता है क्या देता है build build मतलब software का एक setup देता है उसको execute करना को वो सही एक गलत है that is called environment इसलिए smoke testing इसका एक part होता है smoke testing होता है जो build initial build पर जो testing होती है उसे smoke testing बोलते है understand the required architecture environment setup and prepare hardware and software requirement ठीक है क्या क्या project आपका required architecture क्या है इसको समझना और उसके मताबिक आपके software installation को manage काना perform smoke testing operation फिर इसका delivery documents में क्या क्या होता है environment ready with test data setup और smoke test का जो result आता है वो pass या fail यह आपको देना होता है इसके अंदर test environment setup के अंदर test execution test execution का अधला मैंने आपको समझाया था कि जब हम test बनाते हैं जब हम test case development करते हैं उस हम सिर्फ expected result की बाग करते हैं लेकिन जब हम test को execute करते हैं तो उसमें हमारा expected result के साथ actual result भी आता है during this phase test team will carry out the testing based under test plans and test cases prepared bugs इसमें bugs भी हम निकालेंगे बही कौन सा bugs है आपके प्रोग्राम में वो भी हम test execution बिलता है execute test test per plan test को plan के according execute करना documentation करना map rate effect to test जो भी आपके test pass हो रहे हैं उनको RTM में उनकी entry करना retest यदि आपका कोई भी developer आपने कोई भी testing testing में दो टाइप के testing होता है एक fresh testing होता है एक re-testing होता है re-testing मालब पहले से आपने एक बार testing किया है लेकिन उसके अंदर कोई बग थे वापस से वो seat आपके सामने आएगी उसको आपको retest करना पड़ाएगा Track आपको यह भी पता करना पड़ेगा जो problem आई थी वो solve होई की नहीं हुई इसे पूलते है Track the defect यह test execution में आता है Delivery documents में क्या आएगा? RTM को complete करना, test cases को update करना with actual results और जो defect reports से उनको prepare करना है यह काम होता है test execution का यह last step होता है test cycle closes Testing team will meet इसका मतलब यह होता है कि जैसे आपका testing पूरिताय से finish हो गया आपके testing में एक भी type का bug नहीं है RTM में सभी test cases pass हो चुके हैं तो इस case में आप test cycle closure के अंदर हम discussion करते हैं कि हमारे project में क्या-क्या problems आई हम अपने project के performance को और कैसे testing के performance को क्या और कैसे बढ़ा सकते हैं ठीक है हमारे project के अंदर सबसे critical points क्या थे testing में उन सब चीजों को analyze करना है यह test cycle closure के अंदर होता है evaluate cycle completion criteria जो हमारा time जो हमारा coverage था हो time जो हमारा था हो बराबर time में complete हुआ test coverage क्या है कितना आपने testing किस label तक किया software cost, software costing को determine करना software critical business objective ठीक है क्या-क्या critical point वो आपके project के अंदर manage करना और quality of the project क्या है उस चीज को evaluate करना यह काम किसका होता है test cycle closure में होता है prepare test matrix IDM को बनाना document the learning out of the project ठीक एक documents बनाना कि आपने इस project से क्या सीखा prepare test closure report, test closure report बनाना, qualitative and quantitative reporting of quality of the work इसके बाद आपके project को पूरा QMS प्रोवाइट करना, quality management system प्रोवाइट करना test result analysis to find out the defect, ठीक है defect का क्या distribution था, कितने type के defect उसके लिए आपने क्या क्या किया severity के लिए क्या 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 किया, उन सब चीजों को चेक करना, यह काम test cycle closure करना deliberate documents में आपके किसी भी project के अंदर project report create हो गई, there meaning is that यह आपका project में किसी भी type का कोई bug नहीं है इस तरीके से हम इसको पूरा का पूरा evaluate कर सकते हैं, इसे बोलते हैं हम STLC, क्या बोलते हैं, software testing life cycle, this is the important phase of any IT company for testing phase कि किसी भी company के अंदर testing phase के लिए यह बहुत ही important task होता है जिसको हमें करना हूँ